नमस्कार, हरीभूमी टीवी पर आपका स्वागत है हर्याना में चुनावी सरगर्मियों के बीच विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया का चुनाव लड़ना त्या हो गया है नई अपडेट ये है कि इसी बीच पहलवान विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया दिल्ली में राहूल गांदी से मुलाकात करने पहुंचे इससे दोनों के चुनाव लड़ने के संकेत मिल रहे है इससे पहले कॉंग्रेस दोनों पहलवानों को टिकेट का उफर दे चुकी है विनेश को तीन और बजरंग को दो सीटों का ओप्शन दिया गया है कॉंग्रेस की कोसेस यह है कि दोनों को विधान सभा चुनाव में उमीदवार बना पहलवान अंदोलन को बीजेपी के खिलाब फिर से गरमाया जासके हाला कि अभी कॉंग्रेस को विनेश फोगाट की हां का इंतजार है बजरंग पुनिया के चुनाव लड़ने को लेकर कॉंग्रेस को पोजिटिव संकेत मिल गए है लेकिन बात विनेश पर टिकी हुई है कॉंग्रेस सुतरों के मताबिक विनेश फोगाट को जिन तीन सीटों का ओफर किया गया है उनमें पहली दो सीटें चर्की दादरी जिले में आती है दादरी और बाडड़ा वे इसी जिले के बलाली गाओं में रहने वाली हैं विनेश अगर दादरी से हामी बरेगी तो उनका मुकाबला चचेरी बैंट दंगल गरल बबीता फोगाट से हो सकता है बबीता यहां से 2019 में बीजेपी की टिकट से चुनाव लड़ चुकी थी लेकिन हार गई थी इस बार भी वे टिकट की दावेदार हैं विनेश को तीसरा ओप्षिन जींद की जुलाना सीट के लिए दिया गया है यहां विनेश वोगाट का सोसुरार बहीं बजरंग पुनिया को भी तीन स्रीटों का उफर दिया गया है बजरंग सोनिपत से चुनाव लड़ने की चुक हैं लेकिन यहां से कॉंग्रेस के मौजूदा विधायक सुरेंदर पवार को टिकट देना चाहती है पमार अभी ED केस में जेल में बंध है वह चुनाव ने लड़े तो उनके बेटे या बहु में से कोई भी चुनाव लड़ सकता है कॉंग्रेस उनका टिकट काट कर यह संकेत नहीं देना चाहती कि मुसीपत के वक्त नेता का साथ छोड़ कर चले गए बजरंग ने जजजर की बादली सीट में भी दिलचस्पी दिखाई है लेकिन यहाँ से मोजूदा कॉंग्रेस विधाया कुल्दीव वक्त्स का टिकट फाइनल कर चुकी है वक्त्स बड़ात ब्रामन चेरा है इसलिए कॉंग्रेस उनका टिकट काट कर ब्रामन वोट बैंक को नराज नहीं करना चाहती बजरंग को कॉंग्रेस की तरप से बहादुरगड और विभानी का उप्षन दिया गया है यह दोना जाट पाहुल्या सीटे हैं केंद्रिया चुनाव समीती की मिटिंग में भुपेंदर हुडा ने विनेज फोगाट और बजरंग पुनिया की टिकट की पैर भी की है हुडा ने कहा कि पहलवानों के साथ खड़े होने से हर्याना में लोगों का समर्थन कॉंग्रेस के पक्स में आएगा केंद्रिया चुनाव समीती ने इसके लिए चर्चा के बाद हमी भर दिये हाला कि चुनाव लड़ने या नय लड़ने और सीट को चुनने का फैसला विनेज और बजरंग पर छोड़ दिया गया है